Hello friends, welcome back to my channel. So friends, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही इजी रेसिपी जो है Veg sandwich, या फिर इसको कह सकते हैं वाइट मेयोनी Sandwich, क्योंकि इसमें वाइट मेयोनीज़ मैंने ऐड किया है। तो ये रेस्टोरेंट में, होटल्स में ये बहुत ज़्यादा मिलते हैं सैंडविचेस और ये काफ़ी जल्दी बन जाते हैं। इन्हें बनाना बहुत आसान है। कभी आपको जल्दी जल्दी कुछ बनाना है, भूख लगी है, छोटी बच्चों की छोटी भूख के लिए है, तो आप इस रेसिपी को बना सकते हैं, इस Sandwich आप बना सकते हैं। बनाना बहुत ही आसान है। तो आज मैंने इसी तरह से आपके लिए कुछ हल्की रेसिपी लेके आई हूँ, इजी रेसिपी लेकर के आई हूँ, जो आप फटाफट से बना सकें पाँच से दस मिनट के अंदर अंदर। ज़्यादा आपको किचन में ना खड़ा होना पड़े। और इसमें काफ़ी सारे मैंने वेजिटेबल्स डाली हैं जो हेल्थ के लिए भी अच्छा है। तो चलिए वीडियो देखते हैं। और फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, और अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब भी करिएगा और साथ ही साथ बेल का बटन भी प्रेस करिएगा। मैंने अपनी कुछ प्रीवियस वीडियोस के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं, आप वहां से देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे Sandwich बनाने के लिए मैंने कुछ वेजिटेबल ली है। ऑनियन नहीं मैं ले रही हूँ, अगर आपको पसंद है तो आप इसमें ऑनियन भी ऐड कर सकते हैं। मैंने ये सब्जियाँ बारीक बारीक काट ली हैं। तो ये है हरी शिमला मिर्च बारीक कटी हुई, लाल शिमला मिर्च, पीली शिमला मिर्च, एक टमाटर लिया है और एक गाजर ली है जो कद्दूकस कर लिया है मैंने। और इसी के साथ साथ मैंने दो हरी मिर्च ली है बारीक कटी हुई। आप चाहें अपनी पसंद से कोई भी वेजिटेबल ले सकते हैं। अब इसको मैं ट्रांसफ़र कर लूँगी एक बाउल में। इसमें आप जितनी वेजिटेबल डालेंगे फ्रेंड्स, Sandwich उतना ही अच्छा लगेगा और वेजिटेबल डालने से काफ़ी हेल्दी भी बन जाता है। इसको अब मैंने मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें थोड़ा सा धनिया ऐड कर लेंगे, आपकी चॉइस है, आप डालना चाहें डाल सकते हैं। अगर धनिया डालेंगे तो इससे फ्लेवर अच्छा आएगा। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करेंगे। थोड़ा धनिया पाउडर ऐड किया है हाफ टी स्पून, और एक तिहाई चम्मच मैंने लिया है गरम मसाला, एक तिहाई चम्मच लिया है ले रही हूँ मैं काली मिर्च का पाउडर यानी कि ब्लैक पेपर, और थोड़ा सा मैंने लिया है चाट मसाला, वो भी एक तिहाई ही मैंने लिया है। यहाँ पे मैं डाल रही हूँ चिली फ्लेक्स, अगर आपके पास अवेलेबल नहीं है तो आप इसमें रेड चिली पाउडर भी डाल सकते हैं। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो ये देखिए वेजिटेबल मैंने मिक्स कर दी है और ये वेजिटेबल्स मैं ले रही हूँ अलग अलग दो बाउल्स में। सेकंड बाउल में भी मैं ये ले रही हूँ क्योंकि इसके मैं आज दो मेयोनीज डाल के दो स्टफिंग बनाएंगे हम, इनका टेस्ट थोड़ा अलग करेंगे।
तो यहाँ पे मेरे पास हैं दो मेयोनीज़। एक जो आपको ऑरेंज दिख रही है ये है वेज मेयोनीज़, ये तंदूरी मेयोनीज़ है, और दूसरी हमारी नॉर्मल बर्गर Sandwich के लिए जो यूज़ करते हैं प्लेन वाली वही है। तो ये देखिए, एक में मैं डाल रही हूँ वाइट मेयोनीज़ और एक में डाल रही हूँ मैं ऑरेंज मेयोनीज़। तो इनको भी हम मिक्स कर लेंगे। एक मेयोनीज़ को हम अच्छे से मिक्स कर चुके हैं, बैटर हमारा रेडी है स्टफिंग, और इसको भी हम तैयार करते हैं। ये देखिए, इसमें मैंने दो चम्मच भर के मेयोनीज़ लिया है। और अब हम तैयार करते हैं अपने सैंडविचेस। तो बस इतना ही काम होता है हमारे फिलिंग को रेडी करने का। यहाँ पे मैं ले रही हूँ वाइट ब्रेड, आप चाहें तो ब्राउन ब्रेड भी ले सकते हैं। तो ये देखिए, अब ये एक ब्रेड मैं लूँगी पहले और बाकी के सारे ब्रेड हम साइड में रख देंगे। तो मैंने ये ब्रेड ले लिया है, कुछ नहीं करना है इसमें, कुछ नहीं लगाना है। जो हमने स्टफिंग रेडी की है बस उसको इस पर अच्छे से हमें फैला लेना है एक स्पून की हेल्प से। ये देखिए, चारों तरफ बहुत अच्छे से इसको आप फैलाएंगे ताकि जगह ना बचे। और दूसरा ब्रेड लेके उसके ऊपर रख देंगे। ये देखिए, इसको हल्का सा प्रेस कर देंगे ताकि वो चिपक जाए। और अब हम इसको चारों तरफ से कट करेंगे, जो इसके डार्क कॉर्नर्स हैं उनको हम हटा देंगे। और अब फिर इसको एक बार और कट कर लेंगे। और ये देखिए, एक Sandwich मैं आपको और बना के दिखाती हूँ। अब इन्हें हम साइड में रख देते हैं। तो दूसरा हम Sandwich लेंगे, सॉरी ब्रेड <laughs> लेंगे और उसके ऊपर हम लगाएंगे थोड़ी मेयोनीज़। ये मैं वाइट मेयोनीज़ लगा रही हूँ। इसको हम अच्छे से फैला लेंगे। और इस पर हम दूसरी जो तंदूरी वाली फिलिंग थी वो इस पर मैंने लगाई है। और सेम प्रोसेस इस पर हम अप्लाई करेंगे। इसको भी हम साइड से कट कर देंगे। और ये देखिए, हमारा दूसरा Sandwich भी बिल्कुल रेडी है, है ना, बहुत ज़्यादा आसान। तो ये सैंडविचेस बनाना बहुत ज़्यादा आसान है। Sandwich हमारे बिल्कुल रेडी हैं। तो चलिए आप प्लेटिंग कर लेते हैं। तो इसको मैं सर्व कर रही हूँ टमाटो केचप से। आप चाहें तो इसमें हरी चटनी भी ले सकते हैं, बट ये रेड जो हमारा टमाटो केचप होता है उससे ज़्यादा टेस्ट आता है। तो हमारे Sandwich बिल्कुल रेडी हैं, है ना, बहुत ही आसान रेसिपी। आप इसको बहुत जल्दी बना सकते हैं और इसको एंजॉय कर सकते हैं क्योंकि ये खाने में बहुत टेस्टी लगता है। तो आप इसको ब्रेकफास्ट में या फिर बच्चों के टिफ़िन में भी आप दे सकते हैं, टी टाइम पर भी आप ये ले सकते हैं। ये बहुत ही आसान है। तो मैं उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स आपको मेरी ये इजी रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक तो सब्सक्राइब करिएगा। और साथ ही साथ फ्रेंड्स, अगर आप ये Sandwich बनाते हैं तो आपको इनका टेस्ट कैसा लगा मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। ऐसी ही और नई रेसिपी और इजी रेसिपी मैं लेकर के आपसे बहुत जल्द मिलूंगी। जब तक के take care and bye bye guys.